आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। खंडपीठ स्थापना मांग को लेकर अधिवक्ताओं द्वारा चल रहा आंदोलन दिनों दिन तूल पकड़ता जा रहा है। शनिवार को तहसील सदर में वकीलों ने प्रभात फेरी निकालकर जमकर नारेबाजी की।
पीठ स्थापना के करीब 50 साल से मांग की जा रही है, लेकिन नेताओं के लचर पैरवी के चलते स्थापना नहीं हो पाई।
अठारह में उच्च न्यायालय आगरा में था। क्रांतिकारी और देश की आज़ादी के आंदोलन में आगरा की जनता ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। अंग्रेज भयभीत थे और उन्हें डर था कि यहाँ से कोई रिकॉर्ड गायब न हो जाए, इसलिए उन्होंने इलाहाबाद उच्च न्यायालय को भेज दिया। और इलाहाबाद में भी 1909 तक आगरा के नाम से ही इलाहाबाद में उच्च न्यायालय रहा, लेकिन पार्लियामेंट में एक विधेयक पास हुआ, बिल पास हुआ और फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट हो गया। हम लोग high court bench action committee के नेतृत्व में, जिसे हिंदी में उच्च न्यायालय स्थापना संघर्ष समिति आगरा कहते हैं, जस्टिस जसवंत सिंह ने एक आयोग इंदिरा गांधी ने बनाया था उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ बयासी में और 1986 में, जिसकी रिपोर्ट पार्लियामेंट में प्रकाशित हुई। और उस रिपोर्ट के बाद आगरा समेत पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अधिवक्ता और जनता उच्च न्यायालय खंडपीठ आगरा में स्थापित करने की मांग कर रहे हैं।
और आज हमारा ये प्रदर्शन है केवल हमारे जो भाई अरुण सोलंकी जी हैं, शैलेंद्र रावत जी हैं, इनको हम लोगों ने इन, इस कमान के लिए सबसे आगे रखा गया है। और जो हमारी जो खंडपीठ की मांग जो बरसों चली आ रही है, और हाल ही में हमारे जो एस पी सिंह बघेल साहब जो हमारे यहाँ विधि राज मंत्री बने हैं, हमने इनसे जाकर दिल्ली जाकर भी मुलाकात करी थी और उनसे बड़ी उम्मीद लगा के बैठा हुआ वकील समाज कम से कम कम से कम उन हमारी अपनी तरफ से वो कम से कम इसमें ऐसी पहल करें जो एक नज़ीर बने।
तहसील में आज किसको ज्ञापन देंगे कि?
आज तहसील में हमारी पर्सनल की मीटिंग थी, इसमें सोलंकी जी को ही जो दूसरा हमारा स्वागत किया गया है और लाल सिंह हमारे राजपूत जी हैं, इनके आह्वान पर हम लोगों ने यहाँ पर प्रदर्शन किया है।
अधिवक्ताओं का कहना है कि विपक्ष में रहकर नेता साथ रहकर खंडपीठ स्थापना की मांग करते हैं, लेकिन सत्ता में आने के बाद राजनेता दूरी बना लेते हैं। वर्तमान में विधायक, सांसद और मंत्री भाजपा के हैं, फिर भी खंडपीठ की मांग पूरी नहीं हो पा रही। अधिवक्ताओं का कहना है उनको तो वकालत करनी है और कह रहे हैं, लेकिन वादकारियों की परेशानी दूर करने के लिए खंडपीठ स्थापना की मांग की जा रही है।
हमारी तहसील के मंच से ही उन्होंने घोषणा की थी कि मैं सत्ता में आते ही सब कुछ करा दूँगा। उसके बाद हमारे बघेल साहब आ गए, जो आज की डेट में मंत्री भी हैं, इसी डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं, कानून मंत्री हैं। आगरा की जनता ने बड़ी अपेक्षा की थी, लेकिन हमें नहीं लगता कि बघेल साहब भी कुछ कर पाएंगे। और अगर वो कुछ कर देते हैं तो हम सौभाग्य मानेंगे कि आगरा के लिए, आगरा की जनता के लिए, आगरा के अधिवक्ताओं के लिए, आगरा के कर्मचारियों के लिए। और यही हमारी मंशा है। इस आंदोलन के माध्यम से हम यही कहना चाहते हैं कि अगर हमारे आगरा के कानून मंत्री हैं, उनको थोड़ा बहुत अपने आप में, अपने ऊपर गर्व अगर रखते हैं तो आगरा के हित में कार्य करना चाहिए। और इसी के लिए हम सब लोग आंदोलित रहते हैं।
आज आ, हम लोगों ने श्री अरुण सोलंकी जी जो उच्च न्यायालय खंडपीठ के संयोजक हैं, उनके नेतृत्व में आज हम लोग यहाँ आए तहसील सदर में और हम लोगों ने यहाँ प्रभात फेरी की है और कार्य से व्रत रहकर हमने प्रभात फेरी की है। और हम सभी लोग अधिवक्ता मांग करते हैं कि उच्च न्यायालय खंडपीठ की स्थापना अतिशीघ्र यहाँ आगरा में की जाए, जिससे आगरा की जनता को, आगरा के अधिवक्ताओं को, आगरा के आम नागरिक को सस्ता सुलभ न्याय मिल सके।
संघर्ष समिति के पदाधिकारियों का कहना है कि वादकारियों को काम के लिए कोसों दूर जाना पड़ता है। आगरा में खंडपीठ की स्थापना होने पर लोगों को दौड़ नहीं लगानी पड़ेगी। खंडपीठ की स्थापना होने के बाद ही आंदोलन खत्म होगा। Sea NEWS के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।